नमस्कार, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को रिवाइज करवाने आया हूं जी para numbers of CA Inter Advance Account, जो कि ग्रुप टू का सब्जेक्ट है of the accounting standards. Students, हमें पता है कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स की जो वेटेज है एग्जाम्स के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट रहती है। 20 टू 25 मार्क्स तक के आपके इस पेपर के अंदर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स आते हैं। मैंने एक स्पेसिफिकली एक वीडियो भी बनाई थी जहां पे मैंने बताया था कि आपको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के क्वेश्चन को अटेम्प्ट कैसे करना होता है। वहां पे भी बात की थी कि हमें हमारे लिए पैरा नंबर्स कितने इंपॉर्टेंट होते हैं। Para numbers are similar to जैसे आप अपने पास subjects like income tax law के अंदर एक्ट्स के में डिफरेंट सेक्शंस याद रखते हैं, वैसे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के अंदर हमें पैरा नंबर याद रखने होते हैं। वैसे क्लास के अंदर जब हम स्टैंडर्ड्स को करते हैं तो भी हम वहाँ वहाँ पे अपने पास जो रेलिवेंट पैरा नंबर्स होते हैं उन्हें हम एक बार याद रखते हैं कोशिश करने की। यहाँ पे मैंने सिर्फ उसकी एक समरी बनाई है, जिस समरी को मैं एक बार के लिए आप लोगों के सामने गो थ्रू करवाऊंगा। आप लोगों के लिए पेपर डे के लिए, लास्ट रिवीजन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, because it always gives you extra marks in the examination जो आपके पास रहती है। ये जो फाइल है इसकी जो पीडीएफ वर्जन है वो आपके पास वीडियो के साथ ही आपके पास है, तो आप उसे वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, या आप अपने पास जो है अपने साथ साथ जो वीडियो के साथ है आप उसे अपने पास राइट डाउन कर सकते हैं वीडियो को पॉज करके। ठीक है जी। सो इन टोटल हमारे पास एडवांस अकाउंट्स में टोटल में है जी थर्टीन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, जिसमें से मैंने यहाँ पे नाइन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स को कवर किया, जिसके अंदर कुछ रेलिवेंट पैरा नंबर्स है जो हमें याद रखने होते हैं। चार अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जिसको मैंने कवर नहीं किया, जिन्हें मैं लास्ट में बताऊंगा, जो मेनली प्रैक्टिकल ओरिएंटेड रहते हैं। ठीक है ना। सो ये आपके पास जो स्टैंडर्ड्स आ रहे हैं, we are starting with that is AS number four, जो आप कह सकते हैं contingencies and events occurring after balance sheet. इसके अंदर हमें सिर्फ एक ही पैरा नंबर याद रखना है, that is para number eight, because वही पैरा हमें बताता है what is adjusting event and what is non adjusting event. जितनी भी चीज है वो वहीं पे लिखी है कि एडजस्टिंग इवेंट क्या होता था, ऐसे इवेंट्स जिनका हमें बाद में जो है एडिशनल एविडेंस मिलता है, कंडीशन एग्जिस्ट करती है बैलेंस शीट डेट पे और एडिशनल एविडेंस मिलता है, जिसकी हमें किताबों में एडजस्टमेंट करनी होती है, और नॉन एडजस्टिंग है जिनकी हमें किताबों में एंट्री नहीं डालनी होती, हो सकता है कि उनका डिस्क्लोजर देना पड़े। तो वो एक आपके पास चीज आती है, पैरा नंबर एट है। Then हमारे पास अगला स्टैंडर्ड है AS number five, that is आपके पास एक बड़ा सा नाम है नेट प्रॉफिट और loss for the period, prior period items and changes in accounting policies. यहां पर हमारे को जो पैरा नंबर याद रखना है that is first is para number eight. ये para number eight is about the extraordinary items, ऐसे आइटम जो ऑर्डिनरी नहीं है। मेन जो यहाँ पे चीजें आ रही है चारों की, जो भी चारों पैरा नंबर है, it is all about कि हमें अपने पास क्या देना है बेटा, इनका सेपरेट डिस्क्लोजर।
सेपरेट डिस्क्लोजर हमें बताना है इन चीजों का, ताकि इफेक्ट जो आ रहा है, इंपैक्ट आ रहा है on the current profit loss can be perceive, because that is very important. काफी थ्योरी क्वेश्चंस यहाँ पे आपके स्टैंडर्ड में आते हैं जहाँ पे हमें बताना पड़ता है वो किस प्रकार के आइटम है और वो सेपरेट डिस्क्लोजर। तो सेपरेट डिस्क्लोजर के बारे में इन पैरा नंबर्स में कहा गया है, इन रिस्पेक्टिव चीजों के बारे में, तो ये आपके पास याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। तो para number 8 talks about extraordinary item, para number 12 talks about the exceptional item, जो ऑर्डिनरी के अंदर एक्सेप्शन आ रही है, आइटम्स उस साइज, नेचर या इंसिडेंस की जिनका डिस्क्लोजर जरूरी होता है परफॉर्मेंस को समझाने के लिए। कि लेट से आपने रिट्रोस्पेक्टिवली कोई चेंज आ रहा है, हमने यहाँ पे एग्जांपल्स वगैरह हम बहुत बात करते हैं स्टैंडर्ड के अंदर, वेजेस की एडिशनल आपको पेमेंट करनी पड़ रही है, so there are lot of examples जो यहाँ पे रहते हैं। Similarly para number 15 is about the prior period item, कोई गलती पिछले साल में हुई हो, या पैरा नंबर 27 है एक, that is about the change in accounting estimate, जिसका again nature and amount to be disclose. So these four para numbers, para 8, 12, 15 and 27 are of AS number 5, जो अलग-अलग चीजों के बारे में बता रहे हैं। और मेन चीज क्या है कि nature and amount to be separately disclose, ताकि उनका इफेक्ट जो है पीएनएल में जो पड़ रहा है वो परसीव करा जा सके। देन हमारे पास अगला आ रहा है जी एएस नंबर 7। इसके अंदर हमें जो पैरा नंबर याद रखना है that is mainly para number 35, that is the most important para number. Practical question भी मोर और लेस इसी वाले से आपके पास बनते हैं, जो कि आपके पास क्या बोलता है, कंजर्वेटिज्म की बात करता है कि अगर total contract cost total contract revenue से ज्यादा है तो एक्सपेक्टेड लॉस को इमीडिएटली रिकॉग्नाइज कर लेना चाहिए। सो, अगर हमारे को आज ही पता है कि हमारी टोटल कॉन्ट्रैक्ट की कॉस्ट उसके जो टोटल कॉन्ट्रैक्ट प्राइस है उससे ज्यादा है, तो जितना भी एक्सपेक्टेड लॉस है हम उसकी प्रोविजन आज बना सकते हैं, उसको रिकॉग्नाइज कर लेंगे। वैसे एक और पैरा आता है इसके साथ ही पैरा 36 जो बनाता है scenarios, that is not that important. Para 35 भी अगर आप याद रखेंगे तो आपके पास बहुत है, वो आपके पास ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमें याद रखना, ठीक है जी। देन नेक्स्ट इज योर जो आ रहा है that is AS number 9, that is revenue recognition. इसके अंदर हमारे पास टोटल में हमारे पास पैरा चलते हैं जी 4। One is about the para 10, then एक आएगा पैरा 11, पैरा 12 एंड पैरा नंबर 13। ये आपके पास क्या बताते हैं? अगर मैं बात करूं सबसे पहले पैरा नंबर 11, 12 एंड 13 से, तो पैरा 11, 12 एंड 13 एक सीक्वेंस में चलते हैं जो कि ये स्टैंडर्ड कवर करते हैं तीन चीजों को। वो बताता है सेल ऑफ गुड्स की कंडीशन जो आपके पास आ रही है। सेल ऑफ गुड्स की कंडीशन में आपके पास क्या बोलते थे हम लोग, there is a transfer of ownership या सिग्निफिकेंट रिस्क एंड रिवॉर्ड्स, कोई इफेक्टिव कंट्रोल आपके पास नहीं है। और दो चीजें आपके पास कॉमन रहती है हर जगह में, जहां पे हम अपने पास बात करते हैं कि कॉमन कंडीशन जो मैंने लिखी हुई है, no uncertainty of consideration and no uncertainty of collection, ठीक है ना, ये कॉमन चीज है पैरा 11, 12, 13 के लिए, ठीक है जी। तो 11 बताता है सेल ऑफ गुड्स का, 12 बताता है सर्विसेज का, जिसके अंदर बेसिक कंडीशन के सर्विस परफॉर्म हो चुकी है, चाहे वो कंप्लीटेड वाला केस है चाहे परसेंटेज कंप्लीशन वाला है वो वाला। पैरा 13 बताता है अदर्स केसेस में, that is interest, royalty and dividend. तो इंटरेस्ट की इनकम रिकॉर्ड करी जाती है टाइम प्रोपोर्शन पे, रॉयल्टी एक्रूअल पे, और डिविडेंड जो right to receive payment is establish, that is जब डिविडेंड को डिक्लेयर करा जा रहा है। साथ के साथ पैरा नंबर 10 क्या बताता है, that talks about the uncertainty of collection. अगर हमें आज ही लगता है कि हमें पेमेंट नहीं आएगी तो यहाँ पे स्टैंडर्ड बड़ा क्लियरली बोलता है कि आप रेवेन्यू रिकॉग्निशन को पोस्टपोन कर दीजिए। पर अगर बाद में जाके आपको लगता है कि पेमेंट नहीं आएगी, जिस दिन गुड बेचे थे उस दिन तो लग रहा था पेमेंट आ जाएगी, तो बाद में जाके अगर लग रहा है तो मेक प्रोविजन। तो वही बात करी जा रही है अनसर्टेनिटी ऑफ कलेक्शन की। अगर जिस दिन क्लेम रेज कर रहे हो उसी दिन है तो postpone the revenue, revenue record ही मत करो, और अगर बाद में है तो प्रोविजन बना दीजिए, ठीक है जी। देन हमारे पास अगला आता है जी AS number 20, AS number 17। AS number 17 के अंदर एक हमारे पास है जिसे हम याद रख सकते हैं, that is para 27, which talks about the reportable segment, कि रिपोर्टेबल सेगमेंट कौन सी है जिनका हमें अपने पास चीजें बतानी होती है। सो वो आपके पास रिपोर्टेबल सेगमेंट के जो क्राइटेरिया है वो क्या-क्या थे, सेगमेंट रेवेन्यू अगर 10% या टोटल रेवेन्यू से ज्यादा है, बराबर या ज्यादा है, सेगमेंट रिजल्ट अगर 10% ऑफ टोटल प्रॉफिट या लॉस which ever is higher, अगर उससे ज्यादा या बराबर है, या segment assets 10% of total assets उसके बराबर या ज्यादा है। इन तीनों में से कोई भी अगर एक फुलफिल हो जाती है तो that segment becomes reportable segment, जिनका हमें अपने पास जो है डिस्क्लोजर देने होते हैं। सो रिपोर्टेबल सेगमेंट का जो क्राइटेरिया है that is mentioned under para number 27 ji. Then comes हमारे पास अगला आता है जी AS number 18, that is a related party. And अगले वाले में भी जो आएगा वहां पे भी आपके पास जो है यहाँ पे कॉमन है जी, that is para number 3। Para number 3 जो आपके पास है उसके अंदर सिनेरियोज आते हैं para 3A to 3E which talks about the related party relationship cases. वो मैंने यहाँ पे लिखे नहीं है इंडिविजुअली, हम अपने पास जब स्टैंडर्ड को करते हैं तो क्लियरली वही मेन आते हैं जहाँ पे होल्डिंग सब्सिडरी है, एसोसिएट वाला है, की मैनेजमेंट पर्सोनल वाला है, रिलेटिव वाले की बात होती है, आपके पास जो आ रहा है कॉमन लोगों को बात हो रही है, तो वो सारे सिनेरियोज हम अपने पास कवर करते हैं थ्री ए से थ्री ई तक, जो कि आपके पास पैरा 3 हमें यहाँ पे याद रखने का। Similarly AS number 24 which is about the discontinuing operation. Again here we need to remember para number 3 which talks about the definition of the discontinuing operation. तो डेफिनेशन क्या है हमारे पास, डेफिनेशन जब करते हैं तो that we talk about it's a component of an enterprise, जिसके अंदर हमने क्या बोलते हैं, जो separately major line of business या ज्योग्राफिकल एरिया ऑफ ऑपरेशन है, जिसे ऑपरेशनली डिस्टिंग्विश किया जा सकता है ऑन फाइनेंशियल रिपोर्टिंग पर्पसेस के लिए, और जो एक सिंगल प्लान के तहत हमारे पास जो है या तो हम डिस्पोज ऑफ कर रहे हैं इन एंटायरिटी, या टुकड़ों में कर रहे हैं पीस मिल, या हम टर्मिनेट कर रहे हैं थ्रू अबेंडनमेंट। तो ये तीनों में से कोई एक है, ऊपर वाली आपके पास एंड आती है कि वो सेपरेट मेजर लाइन भी है जिसे ऑपरेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग पर्पसेस के लिए अलग से आइडेंटिफाई किया जा सकता है, और इन तीनों में से सिंगल प्लान के तहत जो भी हमने एक्शन लिया, अगर ये सारी कंडीशन फुलफिल होती है तो ही वो डिसकंटिन्यूइंग ऑपरेशन में आता है। सो उसके लिए पैरा नंबर 3 हमें यहाँ पे याद रखना होगा जी, ठीक है।
Then comes about the AS number 26 which is intangible asset. इसके अंदर दो पैरा सबसे इंपॉर्टेंट है जो ज्यादातर यूज भी होते हैं, that is para number 44 and para number 63। Para number जो 44 है that talks about the recognition criteria, that is development phase की जो कंडीशंस है कि टेक्निकल फिजिबिलिटी एस्टेब्लिश हो चुकी है, मार्केटेबिलिटी प्रूव हो चुकी है, इंटेंशन है एसेट को हम बना देंगे, अपने पास उसे फिर इस्तेमाल करेंगे तो आपके पास कॉस्ट को मेजर करा जा सकता है। वो सारी कंडीशन जो है अगर वो पूरी होती है तो ही हमारा डेवलपमेंट फेज इफेक्टिवली शुरू होते हुए हम अब कैपिटलाइजेशन करनी शुरू होंगे। उससे पहले आपका रिसर्च फेज होता है जिसे हम अपने पास खर्चे के तौर पे ही रिकॉर्ड कर लेते हैं। और para 63 talks about the useful life कि इंटेंजिबल एसेट की जो एक स्टैंडर्ड ने प्रिजम्पशन लेके दिया है कि इसकी लाइफ 10 साल से ज्यादा नहीं हो सकती, और अगर ज्यादा है तो there should be a convincing evidence. आपके पास एक पूरा पुख्ता सबूत होना चाहिए कि अगर आप 10 साल से ज्यादा की लाइफ मान रहे हैं, otherwise in a normal scenario आपकी लाइफ 10 ईयर से ज्यादा नहीं हो सकती, ठीक है ना। And then is your AS number 29 which is provision, contingent liabilities and contingent assets, जिसके अंदर एक ही पैरा में याद रखना है, that is para number 14। So para number 14 talks about the definition of the provision. तो प्रोविजन को रिकॉर्ड कब करते हैं, उसके आपके पास तीन कंडीशंस है, तीनों अगर पूरी होगी तो ही प्रोविजन आप अपने पास किताब में बनाएंगे, विच इज या तो वो प्रेजेंट ऑब्लिगेशन है as a result of past event, outflow of resources होगा एंड रिलायबल एस्टिमेट किया जा सकता है। अगर ये तीनों की तीनों पूरी हो रही है तो ही हम अपने पास प्रोविजन बनाते हैं, एल्स नहीं तो आपके पास हो सकता है हमें कंटिजेंट लायबिलिटी अपने पास दिखाना पड़े। तो मेन इसके अंदर इस पैरा 14 को हमेशा अपने पास याद रखें। So these were the certain paras जो हमें एडवांस अकाउंट्स में अलग-अलग स्टैंडर्ड्स के अंदर हमें याद रखने की जरूरत बनती है, which obviously can give you extra marks. चार अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है, which is AS 14 amalgamation, AS 19 lease, AS 20 earning per share and AS 22 that is आपका पास जो डेफर टैक्स रिलेटेड आता है, accounting for taxes on income. इनके अलग से कोई आपके पास पैरा नंबर्स याद रखने की जरूरत नहीं है। प्राइमरीली जो आपके पास है 19, 20 एंड 22 आर जो प्रैक्टिकल ओरिएंटेड स्टैंडर्ड्स है, तो वहाँ पे प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, तो वहाँ पे ऐसा कोई मेजर पैरा नंबर नहीं है जो याद रखना पड़े। इन 9 स्टैंडर्ड्स के अगर आप पैरा नंबर याद रखेंगे तो आप मान के चले कि पेपर के अंदर कम से कम आपके पास 2 टू 3 मार्क्स का आपको एडिड एक एक्स्ट्रा एडवांटेज जरूर मिल जाता है, क्योंकि क्वेश्चंस आपके पास जो आते हैं स्टैंडर्ड्स के उनमें ये पैरा नंबर्स की यूसेज रहती है। So these are important para numbers जो आपके पास रिवीजन में on the last day paper वाले दिन आप अपने पास जरूर रिवाइज करके जाएं, and which will obviously help you to get good marks student. So thank you students, take care and bye bye.